Maharashtra का palghar विवादों से पीछा नहीं छुड़ा पा रहा।
पा रहा
साधुओं की मॉब लिंचिंग के बाद अब यहां एक और हत्या की गई है।
के बाद है।
indian navy के सत्ताईस साल के जवान को जिंदा जला डाला गया।
जवान को
झारखंड के ranchi के रहने वाले suraj Kumar indian navy में लीडिंग सी मैन के तौर पर तैनात थे।
suraj Kumar
वो तीस जनवरी की रात से लापता थे।
लापता थे।
छह फरवरी को palghar के किसी स्थानीय नागरिक ने एक जली हुई लाश को देखा और इसकी जानकारी स्थानीय पुलिस को दी।
नागरिक ने लाश को देखा, जानकारी
पुलिस ने घायल और जली हुई लाश को जिला अस्पताल में भर्ती करवाया। यहीं पर होश में आने के बाद suraj Kumar ने खुद को किडनैप किए जाने से संबंधित सारी बातें पुलिस को बताईं।
के बाद संबंधित सारी बातें को बता
जिला अस्पताल में हालत बिगड़ने के कारण डॉक्टरों ने उन्हें मुंबई रेफर कर दिया।
के कारण कर दिया।
मुंबई में उन्हें indian navy के अस्पताल I N S Ashwini लाया गया, लेकिन डॉक्टरों ने उन्हें वहां मृत घोषित कर दिया।
लाया गया, उन्हें वहां कर दिया।
इस संबंध में palghar के एस पी ने बताया कि तीन अज्ञात व्यक्तियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और पुलिस की जांच जारी है।
बताया के खिलाफ गया है। सूरज
आपको बता दें कि सत्ताईस साल के suraj Kumar छुट्टियां बिताकर तीस जनवरी को अपने घर ranchi वापस लौट रहे थे।
Kumar जनवरी को ranchi
उन्हें कोयम्बटूर के पास I N S अग्रणी पर लौटना था।
के
वो फ्लाइट में Chennai airport से उतरे और बाहर निकले, लेकिन रात के लगभग नौ बजे यहां उन्हें तीन लोगों ने किडनैप कर लिया।
से उतरे बाहर निकले। नौ बजे कर लिया,
किडनैप करने वालों ने उन्हें रिवॉल्वर दिखाकर कीमती मोबाइल भी छीन लिया।
दिखाकर छीन लिया।
तीन दिनों तक किडनैपरों ने suraj Kumar को Chennai में ही रखा।
ये
इस दौरान दस लाख रुपए की फिरौती भी उनके परिवार से मांगी गई।
चौथी
दस लाख रुपए नहीं मिलने पर वे suraj Kumar को palghar ले गए।
कुमार को
पाँच फरवरी दो हज़ार इक्कीस को उन्होंने suraj Kumar को palghar स्थित jungle में ले जाकर उनके हाथ पैर बांधकर उनके शरीर पर पेट्रोल डालकर आग लगा दी।
ले जाकर बांधकर लगा।
आपको बता दें कि suraj Kumar की इसी साल पंद्रह जनवरी को सगाई हुई थी और मई में उनकी शादी होने वाली थी।
जनवरी
आपको बता दें कि palghar पिछले साल दो हज़ार बीस से ही विवादों का विषय बना हुआ है। दरअसल पिछले साल यहां संतों की क्रूर निर्मम हत्या के बाद नौ घंटे तक उनकी लाश लावारिस सड़क पर पड़ी रही थी।
के बाद
palghar में क्रिश्चियन मिशनरियों के प्रभाव के होने की बात भी पता चली है।
बाद भी है।
यहाँ दो हज़ार उन्नीस में मिशनरियों का एक video सामने आया था, जिसमें साफ साफ सुनाई दे रहा था कि ईसाई मिशनरियों के कुछ लोग कह रहे हैं कि गणपति तो हाथी है, हनुमान एक बंदर है, ऐसे भगवान तुम्हें कैसे बचा सकते हैं।
आया था, रहा था हैं।